बिवांशु एक बार फिर से पार्टी की कमान अनुप्रिया पटेल के हाथ में हैं जी मयूरी आपको बता दे कि अपना दल S का रास्ति अधिवेशन संपन्द हो चुका है इस अधिवेशन के अंदर में प्रदेश के अलग अलग जीलों से अगर बात की जाए तो उत्तर पदेश के 75 जिलों से तमाम पदादिकारी कारेकरता इसमें सिर्कत किये थे और आपको बताए कि एक बार फिर कारेकरता और जो कोर कमेटी है उन्होंने वास्ति अधिवेशन का जो जिम्मा था साथी साथ सभी सांसद और सभी जो पदादिकारी है वो सामिल हुए आपको बता दे कि अपना दल एसको पदेश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में जब अन्प्रिया पटेल ने उसको बताते हुए कहा कि कहीं ना कहीं हम जो उनके पार्टी के मार्ग दर्सक है उनके पिता और उनके वाजुति गुरू कुष्णा पटेल उनके तमाम सपने थे उसको वो साकार कर वही है और जो सपने अधूरे हैं जल्द उसे पूरा करेंगी और इस वक्त मैं इंड्रागाधी पति स्थान पे हूँ जहां आपने सहयोगी से कहूंगा कि दिखाएं कि यह बात की जाए तो मेरे ठीक सामने एक जिले के जिला ध्यक्ष है वह अभी अगर बात की जाए तो उनके पैव में फ्रैक्चर है और टाका का फ्रैक्चर कटने के बावजूद वह कहीं ना कहीं उनका जोस है जो इस अधिवेशन में उन्हें खीच लाया है सबसे पहले हम उन पार्टी को राजस्त्री पार्टी का धर्जा मिला तो हम पहली बार अपने संवेधानिक तरीके से अपने राश्टी अध्यक्ष को चुनने के लिए यहां वश्तित हैं जी बिल्कुल मैं आम तौर पे देखा जाता है महिलाओं की वाज़दिती में भागीदारी कम होती है मगर इसका उल्टा एक जीता जाकता उदारन है अपना दल एस क्योंकि देखा जाए तो इस दल में जो राश्टी अध्यक्षा हूँ एक महिला है यह आम तौर पे कम देखने को मिलता है क्या कहेंगी कितनी मजबूती मिलती है महिलाओं किस से हमारी नेता मानी भान उनुप्रिया पटेल जी इस भारती लोक तंत्र की एक आदर्स सक्ती है नेत्रित करता के रूप में जो महिलाओं को एक असीम जो है प्रड़ा देती है कि कि किसी भी पद को राजनितिक पद को हमारे महिला बहने जो है अज हमारे लिए गवरों का दिन है और एक अतहासिक दिन है यह राष्ट्री अध्यच निर्विरूत तरीके से जो है अपने पार्टीगी राष्ट्री अध्यच बनाई गई है सकती है बनन प्रिया जी राजनितिक चेत्र में महिलाओं को लाने के लिए कि उसका कोई हम बयां नहीं कर सकते हैं सब दो में वह सकती हमको मिल रही है हम कुछ और लोग से बात करेंगे आपका नाम क्या है और कहां से आये हैं राजेश पटेल बुल बुल मैं प्रयाग राज की धरती से आया हूं और बहन अन्प्रिया पटेल का जिस तरीके से नेत्रितु सामाजिक निया प्याधारी चल रहा है निश्चित रूम में हमने तो स अस्तर की पार्टी हमें बनानी है इसके लिए हम पूरी तरह से संकल्पित हैं अज अन्प्रिया पटेल ने अपने समोधन में कहा कि हम जो तमाम सपने थे उसको पूरा कर चुके हैं आप विधायक हैं 11 जो विधायक की बात हो रही थी 12 विधायक बात हो रही थी उसमें से आप एक हैं कितनी सुकता थी आज की अधिवेशन को लेकर फिर से अध्यक्ष का जिम्मा मिला अन्प्रिया पटेल को कितनी इस बात को लेकर उल्ला साब के अंदर यह एतिहासिक चण है बहन अन्प्रिया पटेल इस समय देश की महिला आइकन है पिछड़े दलतों सोस्तों की आवाज हैं तो यह हमाई लिए एतिहासिक चण है और पूरा अपना दल और पूरा सोसित बंचिस समाज अधी आवादी मैलाओं की जो आवादी है सब प्रसंद है बहन अन्प्रिया पटेल के रास्ते जग बनने पर ओर दिन दूर नहीं उत्तर प्रदेश की मुखमंती क कुर्सी पर बहन अन्प्रिया पटेल कावीज होगी एही हम लोगों का सपना है और जिन दावाद यह सपना पूरा नहीं होता है हम लोग 14 नहींटे दिल रात काम करेंगे हमें यह बताएं कि आप शेत्र की समस्याओं को अई बिधान सवा में रखते हैं कुछ ऐसी भी समस्याओं होती है जो अपने वाश्टी अध्यक्षा से आप उनसे वाय मुष्णरा करते होंगे तो कैसा रवया रहता उनका एकदम हमेसा सहोग आत्मक रवया रहता है और हमें यह बता है कि प्धेश कि अब तीसवी बड़ी पार्टी के भूप में अपना दल देखी जा रही है क्या कहेंगे इसको लेकर तीसरी नंबर की हमारी यह कारकरताओं क्यों सहयोग मिले हैं कारकरताओं का मनोबल देखिए हकीकत में अपना दल का जो कार करता है वह जमीन से जुड़ा है और एक एक गरीब मजलूम बंचित सोसित का साथ देता है हमेशा दुख में खड़ा मिलता है राजिस्तरी आज पार्टी तीसरे नंबर की बनी है मैं आने वाले कल में यह उर्जा चुगी डाक्टर सोनेलाल पटेल साहब जिस तरीके से अंदोलित करते थे उर्जा भरते थे उनका कहना था कि हमें सत्ता परिवर्तन के साथ साथ ब्यवस्था परिवर्तन चाहिए और उस पर बहन अन प्रिया पटेल जी सामाजिक नया की चर चाहें करते करते आज वह संगठन बढ़ा रही है कि आने वाले कल में हम राज्य इस्तरी से राष्टी इस्तर की पार्टी बनाने में सफल होंगे तो मैयूरी आपने साफ तौर पे सुना कि कारकरताओं के अंदर जो पदाधिकारी हैं हमारे साथ विधायक थे तमाम कर लिए जाएंगे जे अधिक है उसके बार लोग सभा का चुनाओ है तो राष्टी अधिवेशन में इसको लेकर क्या कुछ चर्चा की गई है जी बिल्कूल सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि वीवा से भी लोग आये हैं यानि कि मध्य प्रदेश के वीवा से लोग आये हैं और उत्तर प्रदेश के अलावा अलग अलग जो राज है उसने भी लोग आज यहां सिर्कत किये हुए हैं अच्छा आप अपना राम बताया और कहां से आए हैं और कितनी उत्सुक्ता थी इस अधिवेशन को लेकर आके आपको कैसा लगा अपने नेता को सुनके मेरा नाम दिनेस बियार है मैं जनपद सोन भद्र का 36 गड़ मद्य प्रदेश जारखंड और बिहार बाडर से हूँ और 36 गड़ का भी निवासी हूँ आज मैं राश्टी कारकाने सदस्य भी हूँ अपना दल्यस राश्टी अद्ध्यक्ष मान्यान प्रिया पटेल जी को निर करेंगे क्योंकि हम लोग 36 गड़ मद्य प्रदेश जारखंड बिहार हर जगह पार्टी को खड़ा करने का काम करते हैं अच्छा आप बुजर्ग हैं निकायच 9 साल के अंतिया नए साल पर हो सकता है क्या आप एकसा रखते हैं पार्टी में कैसा परदर्सन करेगी और किसको मद्य प्रदेश से हूं मेरे नाम सुर्भांग दिंग है मैं यही जो राश्ती अधिक्स का नरवाचन था इसलिए कारकम में सामिल हुआ बहुत बढ़िया कारकम रहा बढ़ा अच्छा जैन से लाव रहा बहुत इचे कार करता रहा है तो सोने लाल पटेल उत्तर की प्रदेश नाम साहत लगे और उनसे उर्जा मिल सके कारकम करताओं के मद्य प्रदेश में बहुत कारकम करते थे हम लोग उनके साथ सदय रहते थे वो नहीं रहें उनकी बेटी अनपरिया पटेल जी उनसे भी बेहत्री इन परदर्शन करके आज इस पार्टी को जो डाक्टर साब के समय में इसका पंजियन हुआ था आज वो उत्तर प्रदेश है से विशाल राज में एक राजिस्तर की पार्टी की मन्यता मिली और ये दिनों दिन इसका कार पूर प्रदेश अध्यच एवं प्रदेश प्रवक्ता रहा हूं आज वास्तिय अधिवेशन में आये थे और आपको अपने निता को सुना कितना उबजाल मिला उससे वह तो ब्यवस्ता परिवर्तन क्या ग्रदूत है उन्हों ने जो डाक्टर स्वेंडल पटेल साब ने के लिए काम कर रही है मत उनको सरप्रथम अपने मद्ध प्रदेश की तरफ से राठी अध्यच बनने की बहुत-बहुत हार्दिक बढ़ाई यह महार्दिक सुबकायम नहीं देता हूं तो आपने साफ तौर पे सुना कि जो डॉक्टर लाल सोने डाल पटेल थे उनका उत्त समलित हुए हैं हमारे साथ है एक महिला है जो डॉक्टर सोने लाल के संगहर्षों के दिने उनके संगहर्षों को बहुत ही करीब से देखी है साथी साथ जब अपना दल का गठन हुआ तो कहीं ना कहीं वह संस्थापक प्रस्दस्य के तौर पी काम की है सबसे पहले आप प्रस्द्นะคะ का जब जिंबह है वह अलुपिया पटेल को फिर से सौपा गया है कितनी खुसी है से अ कि अपरिया पतेल राश्टी हमारा प्रस ये लिए अफरदी में करे दिल से आसिरबात ये तो उठध डाब दिल निव डाले ने अपना दल का तब से हमानाम लखुचा अधरी अपना दल परदेश महा सचुव वहीं आई और प्रताब गर से पहला भी दहा एक दिन तो प्रताब गर से अपना दल का दिन और जब तक हाथ पर चले तब तक दल में काम करा और अनपरिया पटेल के जब तक मंत तिरी ना बना आई दे तब तक बैठाबना अच्छा आज अनपरिया पटेल अपने संबोधन में कह रही थी कि दॉक्टर सोनेलाल पटेल को जो सपने थे उसको कुछ हम पूरा कर लिए जो अधूरे उसे पूरा करेंगे और इसको लेकि आप क्या सूचती है बासोही डाक् पटेल का सपना जो अधूरा रहा उसे के पूरा करने के लिए सारे लोग लगाई और होगा पूरा होके रहेगा पूरा अपना दल जिंदा बाद अनपरिया पटेल जिंदा असीस भाईया जिन तो साब तो तो से आप ये पतादिकारियों को जे बहुत बहुत धन्यवाद व्यांसू आपका हम से जुड़ने के लिए जी नंदरीज़